दुबई संजुक्त अर्ब अमीरात का एक ऐसा शहर है जो अपने विश्व सरिया बन्यादी डांचे लगजरी खरीदारी जिवन्त नाइट लाइफ के दृष्या रेगिस्तानी सफारी का अनंद लेने के लिए जाना जाता है दुबई दुनिया के 10 विजट किये जाने वाले शहरों की सुची में आता है दुबई में सभी के लिए कुछ ना कुछ है अगर आप दुबई गूमने के लिए जा रहे हैं तो आपके लिए जानना अतिमहत्त पूर्ण है कि दुबई विजगे क्या डाकूमेंट्स लगेंगे कितना समय लगेगा कितनी फीस लगेगी एव कोविड 90 की वज़े से क्या बदलाब हुआ है क्या कोविड 19 की वज़े से हमें कुश अलग से डकुमेंट देने हैं जानेंगे इस वीडियो में तो चलिए शुरू कर तब से पहले हम देखेंगे कि दुबई का वीजा हासल करने के लिए हमें क्या डकुमेंट की जूरत चाहिए और जिसमें न्यून तुम दो पेज खाली हों जिन पर वीजा की स्टेंप लग सके पासफोर्ट में आप पासफोर्ट के प्रथम पेज जिसे हम पासफोर्ट बायो डेटा पेज भी कहते हैं जिसमें फोटो और अन्या व्यक्तियत विवरन होते हैं और अन्तिम पेज जिसमें आपके माता-पिता-पती-पतनी का नाम और एड्रेस होता है को colored scan करके save कर ले क्योंकि जब आप visa के लिए apply करेंगे तो ये दोनों page upload करने में आपको असानी होगी नमबर दू फोटो अभी की खचाई हुई colored passport size photograph जो matte finish हो जिसमें 70 से 80 परसंट तक face cover किया गया हो जिसका faith background हो इम कोई border ना हो जिसका size 15 mm by 15 mm हो note अगर आपकी अभी अभी शादी वी है और शादी के तुरंत बाद आप दुबई जाना चाहते हैं तो photo ID proof के साथ माता पिता से NOC, शादी का card, शादी की photo आदी मांग सकते हैं अगर आपके passport पर पती जाँ पतनी का नामंकत नहीं है तो आप अपने marriage का certificate लगाएं अनिता एक 100 और पेके stamp paper पर एफिडेविट दें और उसे नोट्री से टेस्ट कराएं अगर आपका passport ECR Immigration Check Required Category का है तो confirm return a ticket OK to board processing के लिए मांग सकते हैं COVID-19 के दुरान जातरा करने के लिए अवश्यक दस्तवेज और जब आपका दुबई का वीजा लग जाए तो आपने ये documents साथ ले कर जाने है No.1 Health Declaration Form ये इस form का link है इस link पर आप click करेंगे तो form पर पहुंच जाएंगे ये इस तरह का form है इसका link मैं description में भी दे दूँगा आप वहाँ से download कर लें Write clearly and in block letters इसे साप सुत्रियक्षरों में भरें इसमें आपने अपना personal data जैसे name, nationality वगरा employment data, accommodation data दुबई में आप कहा रहेंगे वहाँ का address, medical data और इस agreement में अपना नाम लिखना है signature करने है और date डालनी है अगला document है quarantine undertaking form ये इस form का link है इसे मैं description में भी दे दूँगा आप वहाँ से download कर लें अब इस पर click करेंगे ये इस तरह का form है इसमें आपने अपना नाम, passport नमबर mobile नमबर, email address बरने है, signature करने है और date डालनी है health declaration form और quarantine undertaking form ये दोनों form आपको flight में एम एरपोर्ट पर भी मिल जाएंगे जिन्हें आप भरकर दे सकते हैं इसे आप किसी भी insurance company से खरीज सकते हैं जो दोबई में मानने हो ध्यान रखें कि जो भी आप insurance policy लें अगर आप भुमार पड़ जाते हैं अथवा आप करोना से पीड़ तो हो जाते हैं तो insurance policy में उसका खर्चा कवर हो नमबर चार, COVID-19 test result conductor 96 hour before that departure COVID-19 के test का result जो आपके जाने से 96 गंटे पहले किया गया हो इसे आप अपने शहर के किसी लिबोटरी से भी करवा सकते हैं और approved hospital से भी करवा सकते हैं अगर आप अपने शहर के किसी लिबोटरी से करवाना चाते हैं COVID-19 test center at your city country अगर आप अपने देश शहर के किसी test center से करवाना चाते हैं तो ये उसका link है इसे मैं description में दे दूँ approved hospital list अगर आप hospital से करवाना चाते हैं तो ये उसका link है जिस पर आप click करके वहां पहुंच जाएं ये उस site का link है यहां से आप अपना visa check कर सकते हैं इस link पर click करने से आप उस site पर पहुंच जाएंगे इस link को मैं description में भी दे दूँगा तांकि आप इस link को सानी से हासल कर पाएं और अपना visa check कर सकें मैंने इस video में पूरी जानकरी दी है फिर भी अगर आपको क्यों और जानकरी चाहिए तो comment करके पूछ सकते हैं यह हमारी Emma Overseasys Consultancy कुर्षेत्रा का address एवं phone number है आप appointment लेकर हमारे office में आकर भी मिल सकते हैं अगर जी video आपको पसंद आए तो click subscribe करे, like करे, share करे एवं bell icon को भी प्रेस करें तांकि आपको मेरी हर video की notification मिलती रहे और आपका बहुत बहुत शुक्रिया इस video को देखने के लिए मिलते हैं अगले video